आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसी रेसिपी जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। देखकर ही आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है। इसमें काफ़ी सारी लेयर्स हैं और इसके अंदर ये जो आलू की स्टफिंग है ना वो और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं ये रेसिपी। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 1.5 कप Maida ली है और इसमें मैं डाल रही हूँ अजवाइन आधा छोटी चम्मच। अजवाइन को मैं इस तरीके से हाथों से क्रश करके डालूँगी, इससे इसका जो टेस्ट है वो और भी अच्छा आता है। आधा छोटी चम्मच नमक डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को कर लेंगे अच्छे से मिक्स। उसके बाद इसको खस्ता बनाने के लिए मैं इसमें घी डाल रही हूँ। तो मैं इसमें डाल रही हूँ 4 टेबलस्पून घी। आप ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन घी से ये जो रेसिपी है ना वो ज़्यादा अच्छी खस्ता बनती है, इसलिए मैंने घी डाला है। अब ये घी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने घी को अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये देखिए अभी इसमें जो घी की क्वांटिटी है वो एकदम परफेक्ट है, इस तरीके से बन रहा है। तो अब हम इसमें जो है थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका डो लगाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर इसका जो डो है वो मैं थोड़ा सा टाइट लगाकर तैयार करूँगी, यानी कि नॉर्मल टाइट डो जो है हम लगाकर तैयार करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका डो लगा लेंगे हम। तो यहाँ पर मैंने ये डो लगाकर तैयार कर लिया है और अभी हम इसको जो है ढक करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे सेट होने के लिए। जब तक ये सेट होता है हम स्टफिंग बनाकर तैयार कर लेते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पैन लिया है और इसमें मैंने डाला है 1 टेबलस्पून ऑयल। ऑयल हमारा अच्छा गर्म हो गया है। अभी मैं इसमें डालूंगी जीरा। तो आधा छोटी चम्मच हम इसमें जीरा डाल देंगे। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे, यानी कि आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और हरी मटर डाल देंगे आधा कप। और इसको जो है इस तरीके से अच्छे से जो है चला लेंगे 1 मिनट के लिए। उसके बाद मैं इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दूंगी। तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ 1 छोटा चम्मच नमक। नमक डालने के बाद इसको जो है अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ बॉईल किए हुए आलू। तो मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ के बॉईल किए हुए आलू लिए हैं और मैं यहाँ पर इसमें जो है 5 से 6 ये मीडियम साइज़ के आलू डाल रही हूँ इस तरीके से हाथों से मैश करने के बाद। तो सारे आलू डाल दिए हैं और इसको अभी हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स। साथ में आलूओं को जो है हम अच्छे से मैश भी करते जाएंगे मिक्स करते हुए।
तो यहाँ पर मैंने अभी इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा गरम मसाला। तो 1/4 टीस्पून मैंने इसमें गरम मसाला डाला है और थोड़ा सा फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अभी गैस का फ्लेम कर दिया है ऑफ और इन दोनों चीज़ों को भी अच्छे से आलू के साथ मिक्स कर लेंगे। स्टफिंग हमारी बनकर तैयार है, इसको रख देते हैं साइड में। अब मैंने यहाँ पर ये एक बोल लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ 2 टेबल स्पून Maida और अब मैं इसमें डालूँगी घी। तो मैं इसमें 2 टेबल स्पून ही घी डाल रही हूँ। इसी के साथ इसमें 1 टेबल स्पून पानी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये हमने स्लरी बनाकर तैयार की है, जो बीच में जो लेयर्स आएंगे ना उसमें लगाने के लिए, तो उसके लिए मैंने ये स्लरी बनाकर तैयार की है। अच्छे से इसको मैंने मिक्स कर लिया है और ये हमारी स्लरी तैयार है। अब जो हमने डो सेट होने के लिए रखा था ना, उसको भी 10 मिनट हो चुके हैं। डो को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये डो हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। और अब मैं इसमें से जो है एक पार्ट लूँगी और उसको जो है हमें बेल कर तैयार करना है। तो इस तरीके से एक पार्ट को लेना है और इसकी जो है फ्लैट बॉल बनानी है। अब ये बॉल के ऊपर हम जो है थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करेंगे और इसको जो है एकदम पतला बेलकर तैयार करेंगे। तो इस तरीके से हमें जो है 5 जो है लेयर्स बनानी है। तो मैं जो है 5 इस तरीके से जो है बेलकर तैयार कर लूँगी। ये मैंने यहाँ पर एक रोटी को बेल दिया है, इसको हम साइड में रख देंगे और इसी तरीके से बाकी की जो 4 बची हैं ना उनको भी जो है हम रोल कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये जो फ्लैट बॉल है वो ले ली है, इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगा करके इसको मैं रोल कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने पांचों जो रोटियाँ हैं वो बना ली हैं। अब इसके ऊपर हमने ये जो स्लरी तैयार की थी ना, वो 1 चम्मच स्लरी हम जो है इसके ऊपर लगाएंगे। फिर जो हमने एक रोटी को रोल किया था वो इसके ऊपर लगाएंगे, फिर से स्लरी लगाएंगे, फिर से रोटी को लगाएंगे। इस तरीके से हमें जो है पांचों लेयर को जो है लगा लेना है। तो अब मैं इसके ऊपर स्लरी लगाऊंगी, उसके बाद रोटी, फिर से स्लरी, और हल्का सा इसको जो है हाथों से प्रेस भी करते जाना है। तो यहाँ पर मैंने पांचों लेयर्स को जो है लगा लिया है और इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे साइड से इस तरीके से। उसके बाद अब हम इसको रोल करेंगे, यानी कि इसको बेलेंगे। तो इस तरीके से हम जो इसको बेल देंगे। उससे पहले मैं इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगा दे रही हूँ, जिससे कि इसको बेलने में आसानी रहेगी। अब हम इसको बेल देंगे।
तो यहाँ पर मैंने जो है इसको जो है इस तरीके से बेल दिया है एकदम हल्के हाथ से। अब मैं इसको कट करूँगी। तो आप चाहें तो इसको स्क्वायर शेप में भी कट कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर जो है एक ढक्कन की हेल्प से जो है कट कर रही हूँ। इस तरीके का मेरे पास एक ढक्कन था, उससे मैं जो है इसको कट कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पर इस तरीके से इसको जो है कट कर लूँगी। तो ये कट करने के बाद जो एक्स्ट्रा डो है उसको हम हटा देंगे और अब हमने जो स्टफिंग बनाकर तैयार की थी ना वो इसके ऊपर रख देंगे। तो इस तरीके से स्टफिंग को जो है इसके ऊपर रख देना है। अब हमें इसको जो है इस तरीके से बंद करना है और हल्के हाथ से जो है इस तरीके से प्रेस कर देना है। इसी तरीके से हम जो है ये सारी patties को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये जो patties हैं वो बना ली हैं। अब चलते हैं इनको डीप फ्राई करने के लिए। तो ऑयल मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल अच्छा गर्म है। अब हम इसमें अपनी जो patties हैं वो डाल देंगे। तो गैस का फ्लेम मैंने रखा है लो टू मीडियम और इसको जो है इसमें डालने के बाद अच्छे से दोनों तरफ से फ्राई होने देंगे। जैसे जैसे ये फ्राई होती जाएंगी ना, आप देखेंगे कि जो इनकी लेयर्स हैं वो अलग अलग होने लगेंगी और दोनों तरफ से हम जो है इनको अच्छे से सेक लेंगे। तो अभी मैंने यहाँ पर इनको जो है दोनों तरफ से कर लिया है अच्छे से फ्राई और आप देख सकते हैं इनकी जो एक एक लेयर है वो कितने अच्छे से अलग हो गई है। कलर भी बहुत प्यारा आ गया है। तो अभी हम इनको जो है बाहर निकाल देते हैं एक प्लेट में। ये देखिए कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है देखने में, खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप भी एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा और अगर रेसिपी पसंद आए ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मुझे कमेंट करके भी बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो ये हमारी गर्मा गर्म patties बनकर तैयार है। आप इसको सर्व करें सॉस के साथ और ये देखिए कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है ये। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you friends, bye bye.